नमस्ते दोस्तों, ये वीडियो में हम लोग सीखेंगे कि कल के दिन जो चुनावी नतीजों के एग्जिट पोल के रिजल्ट आने वाले हैं पांच राज्यों के, उसके बाद स्टॉक मार्केट के ऊपर किस तरीके का इम्पैक्ट होगा और वो वहाँ पे हमें किस तरीके के लॉजिक के साथ काम करना पड़ेगा, ये सभी बातें इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं निफ्टी का एनालिसिस। अभी आपके सामने मैंने जो चार्ट लगाया हुआ है वो निफ्टी का स्पॉट का चार्ट लगाया हुआ है। कल के वीडियो में हम लोगों ने प्रिडिक्ट किया हुआ था कि मार्केट में पिछले दो दिनों से कंटिन्यूसली अपसाइड का जो मोमेंटम हुआ है, उसके बाद आज के एक्सपायरी के दिन मार्केट रेंज बाउंड मतलब अप एंड डाउन दोनों साइड का मोमेंटम दिखा सकता है। एग्जैक्टली उसी तरीके का बिहेवियर हम लोगों को देखने को मिल चुका है। मार्केट ने आज के दिन कहीं पे भी बड़ा डायरेक्शन नहीं दिखाया। दोनों साइड के मोमेंटम होने के कारण आज का दिन ऑप्शन राइटर का दिन था। कल के वीडियो में मैंने इसका पूरा लॉजिक आपको एक्सप्लेन करके बताया हुआ है कि ऑप्शन राइटर लोग जो है वो मार्केट को किस तरीके से ups and down and range bound रखने की कोशिश करेंगे। अगर आपको एक प्रोफेशनल ट्रेडर बनना है तो सबसे पहले आपको समझना पड़ेगा कि मार्केट में जो अदर पार्टिसिपेंट है वो अदर पार्टिसिपेंट किस तरीके की सोच रखते हैं, मतलब वो लोग कहाँ पर जाके बाय करने की और कहाँ पर जाके सेल करने की कोशिश करेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात सबसे इंपॉर्टेंट बात ये रहेगी कि वो कहाँ पे जाके मार्केट में स्टे अवे रहने का स्टैंड ले सकते हैं। जब तक आपको ये बात समझ में नहीं आएगी तब तक आप प्रिडिक्ट नहीं पर कर पाओगे कि मार्केट कौन से लेवल पर जाके रेंज बाउंड रह सकता है या कौन से लेवल पर जाके मार्केट ट्रेंडी हो सकता है। अभी मार्केट में ट्रेंडी मोमेंटम कब डेवलप होता है? जब बड़े प्लेयर अदर प्लेयर बाय या सेल करने की कोशिश करेंगे तब जाके मार्केट में ट्रेंडी मोमेंटम डेवलप हो जाएगा। अभी फिलहाल के लिए आज के दिन का प्रिडिक्शन रेंज बाउंड था, उसी तरीके का एक्सपायरी वाला रेंज बाउंड मोमेंटम देखने को लगे देखने को आपको मिला। यहाँ पर बहुत सारे जो ऑप्शन बायर है, ऑप्शन बायर को आज के दिन लॉस एक्सपीरियंस करना करना एक्सपीरियंस किया रहेगा। कितने लोगों ने लॉस एक्सपीरियंस किया हुआ है वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। अभी इंपॉर्टेंट बात है कि ये जो हम लोगों को पांच राज्यों के चुनावी नतीजों का एग्जिट पोल आज से मिलना स्टार्ट हो जाएगा, उसको किस तरीके से इंटरप्रेट करके काम करना है, क्योंकि ये मार्केट में एक ट्रिगर की तरह काम करने वाला है। सबसे पहले ये समझ लीजिए कि जो पांच राज्यों में चुनावी एग्जिट पोल आने वाले हैं उनके रिजल्ट हम लोगों को थर्ड ऑफ दिसंबर को मिलेंगे। थर्ड ऑफ दिसंबर संडे के दिन आ रहा है, लेकिन उसके एग्जिट पोल आज शाम से मिलना चालू हो जाएगा। तो यहाँ पर जितने भी पार्टिसिपेंट अभी भी मार्केट में बने हुए हैं उसमें से कुछ पार्टिसिपेंट में आज एग्जिट कर लिया है और यहाँ पर जो लोग एक उम्मीद लेके बैठे हुए हैं कि जो रूलिंग पार्टी है वो रूलिंग पार्टी दोबारा सत्ता में आ जाएगी, तो उसकी वजह से एक होप के साथ यहाँ पर पोजीशन अभी भी बना हुआ है। ये होप का पोजीशन कब टूट सकता है? जब यहाँ पे तीन या तीन में से ज़्यादा राज्यों में रूलिंग पार्टी जो है वो सत्ता से चली जाती है, तो वहाँ पे हम लोगों को देखने को मिलेगा कि इन वाले स्तर के ऊपर एक प्रॉफिट बुकिंग हम लोगों को देखने को मिल सकता है।
मार्केट में एक अच्छा खासा अपसाइड मोमेंटम दिखाने के बाद एक एक्सपेक्टेड ये रहता है फर्स्ट सिनेरियो कि मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड चला जाए या फिर दूसरा सिनेरियो मार्केट यहाँ से एक रिट्रेसमेंट का दौर दिखा दे। रिट्रेसमेंट का दौर अगर हम लोगों को देखने को मिलना है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पर ऊपर वाले रेजिस्टेंस लेवल के करीब एक तो इस तरीके का शूटिंग स्टार कैंडल पैटर्न या फिर एक बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न बनेगा, तभी जाके मार्केट गिरावट दिखा सकता है। अदरवाइज मार्केट इसी रेंज बाउंड जोन को कंटिन्यू रखेगा। ऊपर की साइड में मैंने आपके लिए ये जो रेजिस्टेंस जोन ड्रॉ करके रखा हुआ है, ये रेजिस्टेंस जोन 20,115 से लेके 20,222 तक के बीच में आ रहा है। इस वाले जोन में मार्केट में कोई भी बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिलने वाला। तो दिमाग में ऑप्शन बायर एक बात बिठा के चलिए कि हम लोगों को आने वाले एक दो दिनों में इमीडिएट कोई भी बड़ा ट्रिगर नहीं है। यहाँ पर हम लोगों को ऑप्शन बायर लोगों को एक तो क्वांटिटी कम करके काम करना पड़ेगा या फिर मार्केट में स्टे अवे रह के काम करना पड़ेगा। जब कल के वीडियो में मैंने एक बात बताई हुई थी, सेम बात कि आज के दिन मार्केट रेंज बाउंड रह सकता है, तो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पर निगेटिव कमेंट किया, लेकिन मुझे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। जो होने की आशंका है मैं आपको यहाँ पर प्रिडिक्ट कर सकता हूँ। यहाँ पर अगर आपको स्टे अवे रहने में दिक्कत आती है तो इसका मतलब यहाँ पर आपके पास पेशेंस का स्किल डेवलप नहीं हुआ है। अभी कल के दिन भी मार्केट में हम लोगों को बड़ा ट्रिगर कब देखने को मिलेगा, आज छः बजे के बाद जो मार्केट में चुनावी एग्जिट पोल जो आने वाले हैं उसमें कोई ज़्यादा उछल कूद होती है तभी जाके कल के दिन मार्केट में ट्रेंडी मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अदरवाइज हम लोग purely price action point of view को देखेंगे तो यहाँ पर मार्केट जो है वो रेंज बाउंड सिनेरियो ही इंडिकेट कर रहा है। मार्केट में ट्रेंडी मोमेंटम के लिए मार्केट को यहाँ पे पहले कंसोलिडेट होना पड़ेगा और कंसोलिडेट होने के बाद अगर 20,222 का लेवल मार्केट ब्रेक करता है तभी अपसाइड का मोमेंटम कंटिन्यू रह सकता है। मार्केट को अगर यहाँ से रिट्रेसमेंट दिखाना है तो रिट्रेसमेंट दिखाने के लिए यहाँ पर एक तो शूटिंग स्टार कैंडल पैटर्न बनना चाहिए या फिर बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न बनना चाहिए, तभी जाके मार्केट में यहाँ पे डाउन साइड का मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अभी देख लेते हैं कि 15 मिनट का चार्ट हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है। यहाँ पर सिंगल कैंडल का अगर साइकोलॉजी देखते हैं तो यहाँ पर सिंगल कैंडल का साइकोलॉजी ये इंडिकेट कर रहा है इनिशियली मार्केट में एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग हो चुका है और नेक्स्ट वाले एक्सपायरी में हम लोगों को एक छोटा सा बाइंग देखने को मिल चुका है। लेकिन ये बाइंग मोमेंटम सस्टेन कब हो जाएगा, जब यहाँ पर जो हाई बन चुका है ये वाला आज के दिन का हाई, अगर मार्केट इसके ऊपर निकलता है तो अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है। तो इसको पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। पंद्रह मिनट का जो चार्ट है ये हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। अभी आज के दिन ये नीचे का लेवल ट्रिगर नहीं हुआ तो इसका इंपॉर्टेंस हमारे लिए अभी खत्म हो चुका है। ऊपर वाले लेवल को अगर आप ठीक से देखते हो तो इस लेवल को मार्केट ने दो बार रिस्पेक्ट किया हुआ है और दो बार रिस्पेक्ट करते समय एक पॉइंट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। ये वाला कैंडल जो है इसी कैंडल में अच्छा खासा प्रॉफिट बुकिंग आया था, लेकिन उसके बाद कुछ भी फ्रेश सेलिंग मार्केट में देखने को नहीं मिला हुआ है। तो कल के दिन मार्केट अगर बीस छत्तीस लेवल के ऊपर निकलता है तो यहाँ से अपसाइड का मोमेंटम हम लोगों को देखने को मिल सकता है और ऊपर के साइड का टारगेट जो है वो बीस हज़ार दो सौ बाईस के लेवल तक का टारगेट हम लोगों को यहाँ पे दिखाई दे रहा है। लेकिन इसका एक कंडीशन यह है कि फंडामेंटली इसको हमें सपोर्ट मिलना चाहिए। फंडामेंटली इसका सपोर्ट हमें जो मिलेगा, जो एग्जिट पोल आने वाले हैं पांच राज्यों के इलेक्शन के, उस एग्जिट पोल के ऊपर डिपेंड रहेगा। अगर वहाँ पे एक पॉजिटिव सेंटिमेंट मार्केट में क्रिएट होता है तभी जाके इस अपसाइड मोमेंटम में दम रहेगा और ये होने की प्रोबेबिलिटी बढ़ जाएगी, अदरवाइज ये प्रोबेबिलिटी नहीं बढ़ेगी। नीचे की साइड में अगर आप देखोगे तो मार्केट ने ये सपोर्ट लेवल बीस हज़ार चालीस के लेवल के करीब बनाया हुआ है, लेकिन ये लेवल के करीब जब मार्केट आ जाएगा तभी जाके हम लोग देखेंगे कि ये सपोर्ट लेवल काम करेगा या नहीं करेगा। तो इसके लिए हमें लोगों को क्या करना पड़ेगा, LIVE MARKET में ओपन इंटरेस्ट के डेटा को मॉनिटर करना पड़ेगा और फिर उसके बाद डिसीजन ले लेना पड़ेगा। अगर कल के दिन मार्केट में कुछ अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी डेवलप होता है तो अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। तो यहाँ पर लोकल मार्केट का तो हम लोगों ने सिनेरियो देख लिया है। अभी देख लेते हैं कि ग्लोबल मार्केट से कुछ जो क्यूज़ हम लोगों को मिलने वाले हैं उसमें से इंपॉर्टेंट क्यूज़ कौन से रहेंगे। हम लोगों के लिए इंडियन मार्केट का जो इंपॉर्टेंट क्लू रहने वाला है वो कल के दिन जो ऑटो बिक्री का डेटा आएगा, वो ऑटो बिक्री के डेटा के ऊपर हम लोगों को लिए डिपेंड रहेगा कि ऑटोमोबाइल सेक्टर में अगर बड़ा मोमेंटम होता है तो वो अपने निफ्टी को फेवर करके ऊपर लेके जाने की कोशिश करेगा। अगर ऑटो बिक्री स्टेबल, स्टेबल रहती है या फिर डाउन हो जाती है तो ये अपसाइड के मोमेंटम को सपोर्ट नहीं करने वाला। नेक्स्ट हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट ट्रिगर आने वाला है वो कल के दिन यूरोप यूएस मार्केट से आने वाला है। वहाँ पर यूएस मार्केट में जो एक पब्लिक इवेंट होने वाला है, वहाँ पर फेडरल रिजर्व के जो चेयरमैन है जेरोम पावेल साहब, वो संबोधित करेंगे। अगर वहाँ पर वो पॉलिसी के बारे में या फिर रेट, इंटरेस्ट रेट कट करने के बारे में कुछ निगेटिव या पॉजिटिव कमेंट देते हैं तो उसकी वजह से यूएस मार्केट में हम लोगों को उछल कूद देखने को मिलेगी और उसका इम्पैक्ट हम लोगों को सोमवार के दिन देखने को मिलेगा। सोमवार के दिन हम लोगों के लिए बहुत ही अहम रहने वाला है। पहला तो ये यूएस मार्केट का ट्रिगर इफेक्ट करेगा और दूसरा जो है वो तीन तारीख को संडे के दिन हम लोगों को जो इंडियन मार्केट में एग्जिट मतलब जो चुनावी नतीजे आ जाएंगे उसका इम्पैक्ट यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि सोमवार के दिन हम लोग गैप के साथ खुल सकते हैं। ये गैप कैसा रहेगा इसका जो वीडियो है वो हम लोग संडे के दिन रिलीज करेंगे अपने चैनल के ऊपर। नेक्स्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट जो खत्म, खत्म हो चुकी बात वो है कि एमएससीआई का जो सेमी एनुअल रिव्यू था वो सेमी एनुअल रिव्यू में बदलाव हो चुका है और कल के दिन जो हम लोगों को बदलाव होता है वो आज के आज बाजार बंद होने के बाद ही वो बदलाव लागू हो जाएगा, उसका इफेक्ट कल के दिन रखेगा। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट ट्रिगर जो है वो ओपेक की मीटिंग आज साढ़े तीन बजे ही स्टार्ट हो चुकी है, तो उसका रिजल्ट जो है वो क्रूड ऑयल के ऊपर इंपैक्ट करेगा, अदरवाइज वो स्टॉक मार्केट में ज़्यादा कुछ इंपैक्ट नहीं दिखाई देगा।
अभी देख लेते हैं कि bank nifty में किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर डेवलप हो चुका है। जो लोग मेरे रेगुलर वीडियोस देखते हैं, कल के वीडियो में मैंने आपको लेवल प्लॉट करके दिए हुए थे कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट लेवल कौन सा रहेगा। कल के दिन मैंने आपको क्लियर कट बताया हुआ था कि इस लेवल से एक गिरावट स्टार्ट हो चुकी है और ये एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है और फर्स्ट टाइम मार्केट इस लेवल के करीब आ चुका है। तो हाई प्रोबेबिलिटी यह है कि इसी लेवल से हम लोगों को दोबारा गिरावट देखने को मिल सकती है। YouTube के ऊपर अभी भी वो वीडियो है, आप वहाँ पर जाके क्रॉस चेक करके देख सकते हो। तो जैसा हम लोगों ने कल के दिन प्रिडिक्ट किया हुआ था, एग्जैक्टली उसी तरीके का मोमेंटम आज हम लोगों को देखने को मिल चुका है। तो इस मोमेंटम को समझ के हम लोगों को कुछ पॉइंट के ऊपर फोकस करना पड़ेगा। हम लोगों ने यह प्रिडिक्ट किया हुआ था कि यहाँ से मार्केट डाउन साइड दे सकता है एक रिवर्सल, तो उस तरीके का रिवर्सल आ गया। इस वाले जोन में मार्केट ने अच्छा खासा बाइंग दे दिया है। हम लोगों को ये बॉटम वन, बॉटम टू और बॉटम थ्री यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है और इस बॉटम के बाद एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल चुका है। लेकिन दिक्कत की बात यहाँ पर एक है कि जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा नेक्स्ट वाले एक्सपायरी में बन चुका है वो ज़्यादा प्रोमिनेंट हम लोगों को बनता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है। मतलब यहाँ पर क्लोजिंग के टाइम जो बाइंग देखने को मिल चुकी है, ये बाइंग बहुत ही कम क्वांटिटी में हम लोगों को दिखाई दी है। तो आने वाले कल के मोमेंटम में मार्केट यहाँ पर रेंज बाउंड रहने की आशंका ज़्यादा है। अगर मार्केट को कंटिन्यूसली अपसाइड का मोमेंटम ट्रिगर करना है तो उस तरीके का स्ट्रॉन्ग बाइंग होता हुआ दिखाई देना चाहिए। तो हमारे लिए कल के दिन के लिए जो इंपॉर्टेंट लेवल निकल करके आ रहे हैं, ये एक रेंज बाउंड वाले लेवल निकल करके आ रहे हैं। तो इस रेंज बाउंड वाले मोमेंटम में हम लोगों को अप एंड डाउन दोनों मोमेंटम देखने को मिलेंगे। तो ऑप्शन बायर के लिए कल के दिन और भी थोड़ा डिफिकल्टी हो सकता है। बेटर वे आप स्टे अवे रहने की कोशिश कीजिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.